दोस्तों, आज हम शेयर कर रहे हैं आलू चने की बहुत ही ज़बरदस्त सब्जी की रेसिपी। बनाने का तरीका इजी है और बहुत कम टाइम में घर के बेसिक मसालों से बहुत ही स्वादिष्ट सब्जी बनती है। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। आलू चने की सब्जी बनाने के लिए मैंने आधे कप चने को सात से आठ घंटे भिगो कर ली है और दो कच्चे आलू को छील लिया है। इनको हमने कुकर में एक चम्मच नमक डालकर तीन से चार सीटी आने तक उबाल ली है। और ये देखिए, चनों के साथ आलू भी बॉयल हो गए हैं। तो आलूओं को हम छोटे-छोटे टुकड़ों में काट लेते हैं। आलू और चने की मात्रा आप अपने हिसाब से कम ज़्यादा रख सकते हैं। अब हम कुछ मसाले लेंगे। तो हमने दो प्याज ली है छोटे साइज के, एक इंच अदरक के टुकड़े, पाँच छः लहसुन की कलियाँ, एक चम्मच जीरा और दस से बारह काली मिर्च। कुछ खड़े मसाले हैं, दालचीनी, लौंग, छोटी इलायची, बड़ी इलायची और जावित्री। इन सभी मसालों को हम पीस कर लेंगे। तो खड़े मसाले भी हम इसमें डाल देते हैं। इन्हें पीस कर लेने से फ्लेवर बहुत अच्छा आता है। तो देखिए, इन सभी मसालों को हमने पीस लिया है। अब कढ़ाई में हम दो से तीन चम्मच तेल डाल रहे हैं। तेल गरम हो जाने पर हम इसमें दो तेज पत्ते और दो सूखी लाल मिर्च डालेंगे और साथ में ये पीसे मसाले भी डाल देंगे। इनको हम दो से तीन मिनट तक भून लेंगे। कुछ देर भुनने के बाद हम इसमें डालेंगे आधा छोटा चम्मच हल्दी पाउडर, आधा चम्मच लाल मिर्च पाउडर, एक छोटा चम्मच धनिया पाउडर और आधा चम्मच काश्मीरी लाल मिर्च पाउडर। इससे सब्जी का कलर अच्छा आएगा। तो आधा छोटा चम्मच हम इसमें भुना जीरा पाउडर डाल रहे हैं और आधा छोटा चम्मच नमक। ध्यान रखिएगा, चने उबालते समय भी हमने एक छोटा चम्मच नमक डाला था। दो चम्मच हमने पानी डाला है जिससे मसाले जले नहीं और अच्छे से भुन जाए। तो मसालों को हम अच्छे से मिक्स कर लेते हैं और थोड़ी देर इन्हें भून लेते हैं जब तक कि इनमें से ऑयल सेपरेट ना हो जाए। मसालों को भूनते हुए तीन से चार मिनट हो गए हैं। मसाले अच्छे से भुन गए हैं तो हम इसमें आलू और चने डाल देंगे। थोड़े चनों को बचा लीजिएगा, इनको जार में पीस लीजिएगा। इनके साथ दो तीन टुकड़े आलू के भी ले सकते हैं। तो देखिए, अभी ये ग्रेवी काफ़ी पतली लग रही है, लेकिन जब हम चने का पेस्ट डालेंगे ना तो ग्रेवी गाढ़ी तो होगी ही, सब्जी का टेस्ट एकदम अलग सा आएगा और चने रूखे रूखे से नहीं लगेंगे। और हाँ, चनों को हमने बिना पानी डाले पीसा है, थोड़ा दरदरा। इन्हें मिक्स करने के बाद हम इसमें डाल रहे हैं आधा छोटा चम्मच गरम मसाला पाउडर। इस सब्जी में धनिया पाउडर का इस्तेमाल कम से कम करिएगा, गरम मसालों का फ्लेवर बहुत अच्छा आता है। तो अभी हम इन्हें ढककर दो मिनट तक पका लेते हैं।
और ये लीजिए, बहुत ही कम टाइम में बहुत ही स्वादिष्ट सब्जी बनती है। एक बार मेरे तरीके से बनाकर देखिए, आपको बहुत पसंद आएगी। और रेसिपी पसंद आने पर वीडियो को एक लाइक ज़रूर कीजिएगा।
और रोज़ नई नई रेसिपी देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। तो फिर मिलते हैं एक नई रेसिपी के साथ। धन्यवाद।